स्वागत आपका Aj Fantasy में। आज अपन बात करेंगे Khulna tigers vs Rangpur riders के बीच होने वाले बांग्लादेश प्रीमियम लीग के मैच के बारे में। तो इस मैच के लिए कौन होगा हमारे मेगा ग्रैंड लीग के लिए ट्रंप प्लेयर, जिससे कि अपन लाखों रुपए विन कर सकते हैं। साथ में जानेंगे पिच रिपोर्ट और इस वेन्यू पे मैचों को जानेंगे किस प्रकार का स्कोरिंग पैटर्न यहाँ पे रहता है। साथ में पेसर को ज्यादा विकेट मिलते हैं, स्पिनर को, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों लास्ट मैच जो हुआ था कोमिल्ला विक्टोरियंस और फॉर्च्यून बेल्स का, उसमें मैंने आपको बताए थे trump player Matthew Forde, Roston Chase, Dunith Wellalage, Soumya Sarkar. भाई चारों प्लेयर का सिलेक्शन आप जाकर देखो, लास्ट वीडियो चेक करो, थर्टी परसेंट भी नहीं था, फिर भी मैंने आपको बोला था ये प्लेयर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देने वाले, क्योंकि कई लोग क्या एक मैच के आधार पर प्लेयर्स को ड्रॉप करते हैं, लेकिन हर मैच में कुछ ना कुछ लोअर सिलेक्शन परसेंटेज वाले प्लेयर ऐसे होते हैं जो बहुत ही शानदार पिक बनते हैं मैच के लिए। तो आज के मैच में बहुत से ऐसे प्लेयर हैं जिनको लोग कम लेकर जा रहे हैं, लेकिन वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर, प्लेयर आपके लिए बनने वाले हैं। ठीक है, हाई परसेंट प्लेयर पे कौन से प्लेयर्स होंगे जिन पे आपको चांस लेना है, सीवीसी किस प्रकार रखना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अब चलते हैं पिच की तरफ। मैच खेला जाएगा Sylhet international cricket stadium Sylhet में। अब देखो वेन्यू चेंज हो चुका है, तो देखो अपनी टीम बनाने का तरीका भी चेंज होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे होने वाला है थोड़े से रनों का बारिश। ठीक है, यहाँ देखो आप अफगानिस्तान एक सौ सोलह पे सात, इस मैच में वैसे बारिश आई थी, बता दूं आपको, तो छोटा मैच था, सत्रह ओवर का शायद, और बांग्लादेश स्कोर को चेंज कर रही है। सात विकेट पेसर को मिले, चार विकेट मिले थे स्पिनर को। अफगानिस्तान ने एक सौ चौवन बनाए सात विकेट के नुकसान पे, जिसको बांग्लादेश की टीम चेंज कर रही है। नौ विकेट पेसर को मिलते हैं, छह विकेट मिलते हैं स्पिनर को। Khulna tigers देखो दो सौ दस बना रही है दो विकेट के नुकसान पे, जिसको कोमिल्ला विक्टोरियन चेज कर रही है। भाई दो सौ दस रन का स्कोर चेंज हुआ है इस वेन्यू पे लास्ट सीजन। दो विकेट पेसर को मिले थे, तीन विकेट मिले थे स्पिनर को। ढाका की टीम एक सौ छप्पन पे आठ, जिसको फॉर्च्यून बॉयल्स की टीम चेंज कर रही है। पांच विकेट पेसर को मिल रहे हैं, सात विकेट मिल रहे हैं स्पिनर को। सो स्लाइट भाई बहुत ही शानदार वेन्यू है बैटिंग के लिए बांग्लादेश के, जो पिच है उनमें सबसे बढ़िया है। ठीक है, ये शेरे बांग्ला की तरह नहीं है कि पिच स्लो है, यहाँ आपको नजर है, यहाँ बहुत ही शानदार पिच मिलने वाली है पहले मैच में, क्योंकि अभी जैसे जैसे गेम होंगे फिर कम स्कोर बनेगी, लेकिन स्टार्टिंग के मैच में आपको बड़े स्कोर बोर्ड पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब किस प्रकार से आपको टीम रखनी है, स्पिनर्स भी देखो आपको यहाँ पे रखने पड़ेंगे, क्योंकि स्पिनर्स विकेट लेते हैं, चाहे विकेट ज्यादा गिरो चाहे कम गिरो। ठीक है, तो वो कौन से स्पिनर होंगे, कौन से पेसर होंगे, कितने बैटर्स रखने होंगे, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने पूरा वीडियो देखा तो ये गारंटी मेरी है कि आपके विन करने के चांसेस बहुत ही ज्यादा इस मैच में हो जाएंगे। वो खुद आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा वीडियो देखते देखते किस प्रकार से आपको टीम बनानी चाहिए। ठीक है, यहाँ देखो आप रैंकिंग्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाले, भाई रोनी तालुकदार के साथ ओपनिंग करेंगे बाबर आजम, उसके बाद ब्रैडन किंग, नूरुल हसन सोहन, उसके बाद सेमी हुसैन पटवारी, मोहम्मद नबी, मेहंदी हसन, मिराज नहीं, मेहंदी हसन है दूसरे वाला, ओमर जाई, हसन महमूद, हसन मर्द और मुराद है, हसन मुराद और आर मोंडल आपको खेलते हुए नजर आएंगे, रिपोन मोंडल, ठीक है। इसके अलावा माइकल रिपोन, एस अरशद और ए अबू हैदर और इंशुल्ला, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो स्क्वाड में हैं इनके, जिनके खेलने के चांस ज्यादा है। बाकी एक दो लोकल प्लेयर है उनके खेलने के चांस अभी स्टार्टिंग के मैच में। अगर जो भी चेंज होगा मैच से रिलेटेड, जो भी अपडेट रहने वाली, जो भी मैच में प्लेयर्स का चेंज रहने वाला, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ टेलीग्राम पे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है Telegram Channel का, तो वहां से आप ज्वाइन जरूर करें। साथ में मेगा जीएल के लिए बेहतरीन कॉम्बिनेशन भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ वहां पे, तो टेलीग्राम आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी है क्योंकि कई बार नए प्लेयर्स भी स्क्वाड में ऐड होते हैं। रोनी तालुकदार को देखो, ये फॉर्म बिल्कुल भी नहीं, प्लेयर अच्छा है, हालांकि ज्यादा मैच बांग्लादेश की नेशनल टीम से भी इसने नहीं खेले, कोई एक आध हाफ सेंचुरी है तो इतना तगड़ा प्लेयर नहीं है, हालांकि चल सकता है, खेलता है जब फास्ट खेलता है, लेकिन अभी नहीं चल रहा, फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है। दस दस पाँच और छः ट्राई कर सकते हो जीएल के लिए क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली वेन्यू रहने वाला, तो हो सकता है अच्छी बारी खेल जाए। बाबर आजम की बात करें, छियासठ अठावन उन्नीस तेरह छप्पन नो डाउट, भाई कमाल का प्लेयर है, हर टीम के अगेंस्ट रन बनाता है। यहाँ पे भी आपको बड़े रन बनाते हुए भी नजर आ सकता है, कैप्टन आप कर सकते हो, बहुत ही शानदार पिक है, फॉर्म हमेशा इसका लाजवाब लेता है। यहाँ देखो आप ब्रैडन किंग की बात करते हैं, बाईस बयासी नो डाउट, उसके बाद फॉर्म एकदम से डिप है, ठीक है। लास्ट दो गेम में तो इसका खाता भी यहाँ पे नहीं खुला है बांग्लादेश में, तो भाई रिस्की पिक है ब्रैडन किंग, लेकिन प्लेयर अच्छा है, ऐसी कोई बात नहीं है, अच्छी पारी भी खेलना जानता है, आप सब जानते हो ब्रैडन किंग अच्छा प्लेयर है, ठीक है, तो ट्राई कर सकते हो। नूरुल हसन को देखो आप, बैटिंग ऊपर करने आ रहे हैं प्लस विकेट कीपिंग, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट बनेगा। चौंतीस इक्कीस एक तेईस और आठ, बीस से पच्चीस रन बनाएगा प्लस दो तीन केज जाएंगे तो भी ड्रीम टीम का मेंबर ये रह जाएगा, तो आपके लिए सेफ पिक ये रहने वाला है। सेमी हुसैन की बात करें, नौ चौंतीस और दो, भाई ठीक ठाक सा प्लेयर है, ट्राई करना चाहो कर ले, इस लीग्स में अच्छा खेलता है हमेशा, ठीक है, तो ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद नाबी एक और बढ़िया प्लेयर, इंटरनेशनल प्लेयर, बयालीस प्लस जीरो, चौदह प्लस जीरो, चौंतीस, दस रन, एक विकेट, एक विकेट, भाई ठीक ठाक फॉर्म दिखाया इसने, हालांकि बैटिंग से इतना कंट्रीब्यूट करने का मौका भी मिला नहीं, तो अच्छी बैटिंग ये कर सकता है। मेहंदी हसन की बात करते हैं, उन्नीस not out, दो विकेट, जीरो, चार रन, दो विकेट, उनतीस प्लस जीरो, लास्ट गेम में दो विकेट निकाले थे, काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है, बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग कहीं ना कहीं से पॉइंट हमेशा देता है। दोनों ही इनके जो मेहंदी हसन है, वैसे तो खूब है और भी है मेहंदी हसन इनके पास, ठीक है, लेकिन मेहंदी हसन मिराज और मेहंदी हसन अपन ज्यादातर इन दो को जानते हैं, तो ये दोनों ही प्लेयर बहुत ही शानदार है, शानदार ऑलराउंडर, हमेशा इनका परफॉर्मेंस मैच में आपको मिलेगा। उमर जाई की बात करते हैं, उनतीस रन एक विकेट, दो एक विकेट, छह प्लस जीरो, लास्ट गेम में शानदार सैंतालीस रन बनाए, प्लस जीरो विकेट इसको नहीं मिली थी। भाई टीम इसको शायद ऊपर प्रमोट करेगी, मुझे लग रहा है इस मैच में टीम को इसको ऊपर प्रमोट करना चाहिए सेमी हुसैन की जगह, ठीक है।
हसन महमूद बॉल फ़र्स्ट में इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, सेकंड में थोड़ा सा रिस्क रहेगा। दो विकेट ज़ीरो, दो विकेट ज़ीरो ज़ीरो, लास्ट कुछ गेम से विकेट नहीं मिले। अच्छा प्लेयर है, बांग्लादेश की टीम में भी इसको कई बार मौका मिला है। हसन मुराद की बात करें, ज़ीरो तीन विकेट ज़ीरो, दो विकेट एक विकेट, ये अच्छा बॉलर भाई, ये आपकी मुराद पूरी कर सकता है। एक आध विकेट ये फिर से निकालते हुए आपको नजर आ सकता है, आप इसको टीम में रख सकते हो। आर मंडल की बात करें, दो विकेट एक विकेट ज़ीरो और लास्ट गेम में दो विकेट निकाले थे, तो इस वेन्यू पे चलना थोड़ा सा मुझे मुश्किल नजर आ रहा है, ठीक है, बाकी ट्राई कर सकते हो बॉल फर्स्ट के लिए। रिपोन अरशद खेलने के चांस मुझे ज्यादा लग रहा है इस मैच में, तीन विकेट एक विकेट ज़ीरो, दो विकेट ज़ीरो विकेट खेलता है तो पिक कर लेना भाई, अच्छा प्लेयर है, ठीक है। इसके अलावा रिपोन को ट्राई कर सकते हैं टीम, पच्चीस प्लस एक विकेट ज़ीरो, पच्चीस not out zero, no run एक विकेट एक विकेट। लेकिन चेंज किस विदेशी प्लेयर के चेंज कहाँ होंगे, यहाँ देखो आप, या तो ब्रेंडन किंग की जगह प्लेयर आ सकता है, बाकी नबी, बाबर आजम, उमर जाई, इनको तो टीम खिलाएगी, ठीक है। इसके अलावा एक ही चेंज होगा शायद तक, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं खुलेना टाइगर्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाले, भाई अरिफुल हक के साथ ओपनिंग करेंगे इवन लुइस, उसके बाद शे हो, अकील हुसैन, सॉरी अकील हुसैन है, Afif Hossain, Mehidy Hasan Joy, H Rahman, Faheem Ashraf, Nasum Ahmed, Oshane Thomas, N Islam और एम इस्लाम आपको खेलते हुए नजर आएंगे। यहाँ चेंज होने की चांसेज थोड़े से कम है कि मोहम्मद वसीम आना चाहिए टीम में, ठीक है। अरिफुल हक को देखो आप, तैतीस, अनामुल हक तैतीस, तैंतालीस दो, सैंतीस उन्नीस नौ और तिरसठ not out. भाई शानदार बैटिंग की थी लास्ट गेम में, अच्छा प्लेयर है, ठीक ठाक पारी खेल लेता है, बीच में इतना ज्यादा भी ड्रॉप नहीं जाता है, सॉरी परफॉर्मेंस खराब नहीं रहता है, तो इसको आप ट्राई कर सकते हो, अच्छी पिक आपके लिए बन सकता है। इवन लुइस की बात करें, दस सात एक दो सोलह बारह और लास्ट गेम में तिरपन रन बनाए थे, शानदार फॉर्म दिखाई थी बंदे ने। इससे पहले थोड़ा सा आउट ऑफ टच चल रहा था, तो यही कह रहा हूँ ब्रेंडन किंग के लिए भी हो सकता है अच्छी पारी खेल जाए, प्लेयर अच्छा है। शेओप की बात करते हैं, छत्तीस एक छब्बीस सोलह तैंतालीस नौ पच्चीस not out. भाई कमाल का प्लेयर है, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस गेम में रहने वाला है, ठीक है। लेकिन लास्ट गेम में अफीफ हुसैन को वन डाउन भेजा गया तो ये हो सकता है अफीफ हुसैन वन डाउन आए, ये थोड़ा लेट आए तो अफीफ हुसैन भी अच्छा खेल रहा है भाई, दस रन तीन विकेट अड़तीस एक चौदह छब्बीस इकतालीस। भाई इन प्लेयर्स का परफॉर्मेंस बीच में पता है आपको क्यों खराब हुआ, क्योंकि बांग्लादेश जो टीम मैनेजमेंट है वो जो इंटरनेशनल मैचों में इन प्लेयर्स को सही से मौका नहीं दे, यहाँ इनको टॉप ऑर्डर में मौका मिलेगा खेलने का, जो लोकल प्लेयर है तो वो अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको करके देंगे। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, टीम में इन प्लेयर्स को रखना है। मेहंदी हसन जोय की बात करें, चौबीस एक विकेट, एक सौ बारह एक विकेट, चौवन एक विकेट, सोलह परसेंट उनचालीस। भाई ये मस्ट पिक प्लेयर बन सकता है आपके लिए बैट फर्स्ट में, ठीक है, क्योंकि हो सकता है इनके विकेट गिरेंगे उसके बाद ये टिक्कर खेलने वाला बैट्समैन अच्छा प्लेयर है। एच रहमान की बात करें, चौंतीस जीरो एक सौ सत्रह सत्रह तीन, बैटिंग नहीं है, काफी नीचे आ रहा है, बैटिंग कम आ रही है, ठीक है। ये लिस्टे के रिकॉर्ड है यहाँ टी ट्वेंटी में कैसा क्या खेल पाता है, थोड़ा सा कंसर्न रहेगा।
फहीम अशरफ की बात कर लेते हैं, चालीस रन तीन विकेट तीन विकेट जीरो एक विकेट पंद्रह रन तीन विकेट जीरो। भाई ये अच्छा ऑलराउंडर है, इंपॉर्टेंट पाकिस्तान का प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, बीसीबी आप ट्राई कर सकते हो। एन अहमद, नाशूम अहमद, एक विकेट दो विकेट दो विकेट दो विकेट एक विकेट, भाई हर मैच में विकेट निकाला है, अच्छा पिक है। ओशन थॉमस की बात करते हैं, जीरो दो विकेट जीरो जीरो दो विकेट एक विकेट। ओशन थॉमस ठीक ठाक सा प्लेयर है भाई, ज्यादा विकेट हालांकि इसको नहीं मिले हैं आजकल, लेकिन ट्राई कर सकते हो। इनकी तरफ से ये एक बेस्ट बॉलर लग रहा है, या फिर मोहम्मद वसीम आएगा तो वो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। एन इस्लाम को देखो आप, एक विकेट दो विकेट एक विकेट जीरो चार विकेट और जीरो विकेट। भाई right arm off break bowler है, यहाँ इतनी ज़्यादा स्पिन नहीं मिलेगी जितने की मिलती है, हालांकि मिलते हैं स्पिनर्स को विकेट, लेकिन एक से दो विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा बड़ा स्पेल आने के चांस कम नजर आ रहे हैं एन इस्लाम की, क्योंकि उधर जो टॉप ऑर्डर में बैटर है वो अच्छी बैटिंग स्पिन को खेलते हैं। एम इस्लाम की बात करें, एक विकेट एक विकेट जीरो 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 एक विकेट, कोई खास प्लेयर है नहीं। यहाँ से मोहम्मद वसीम खेलेगा तो पक्का आप पिक कर लेना, ठीक है। बाकी शायद नवाज को भी टीम ट्राई कर सकती है। बात करते हैं मेगा ग्रैंड लीग के लिए जो बेहतरीन पिक आपके लिए बनने वाले भाई, हर मैच में हर मैच में मैं आपको इस तरीके से विन करवाता हूँ। देखो लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर है ना, हर मैच में आपको ड्रीम टीम के मेंबर बनते हुए नजर आएंगे। अब उनको लेना किस प्रकार है ये मैं आपको समझाता हूँ, सीवीसी किस प्रकार रखना है, टीमों में किस प्रकार से इनको रोटेट करना है, तो सारी चीजें आपको यहाँ से क्लियर हो जाने वाली है, ठीक है। यहाँ देखो आप ब्रैडन किंग, हसन महमूद और हसन मुराद, ये और अफीफ हुसैन, एम इस्लाम और मेहंदी हसन खुलेना टाइगर की तरफ से। यहाँ देखो आप ब्रैडन किंग, भाई लास्ट दो गेम से जीरो जीरो पे आउट जरूर हो रहा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि ड्रीम टीम का मेंबर नहीं बन सकता। अगर फिर से मौका इसको मिलता है तो इंप्रूव करेगा, खुद को अच्छे रन बनाएगा, ठीक है, लगभग चांस है। इसके अलावा हसन महमूद बॉल फर्स्ट का अच्छा प्लेयर रहेगा और हसन मुराद सेकंड का। तो तीनों प्लेयर की कंडीशन मैंने बता दी है। यहाँ से आप दो प्लेयर रख सकते हो, ब्रैडन किंग, हसन मुराद को रख सकते हो, फर्स्ट में रखना चाहो। चेज में ब्रैडन किंग अच्छा खेलता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, तो फिर आप ब्रैडन किंग हसन महमूद के साथ भी जा सकते हो। यहाँ अफीफ हुसैन वन डाउन खेला था लास्ट गेम, अच्छा खेला था, फिर से आप ट्राई कर सकते हो, अच्छी पिक रहेगा। एम इस्लाम, मेहंदी हसन जॉय, भाई बैट फर्स्ट में जॉय को ट्राई करना, ठीक है, सेकंड में आप बॉल फर्स्ट में एम इस्लाम, बैट फर्स्ट में मेहंदी हसन, बॉल फर्स्ट में एम इस्लाम। तो ये बातें आपको ध्यान में रहनी चाहिए, तब आप बहुत ही अच्छी टीम बना पाओगे। यहाँ से देखो आपको दो या तीन प्लेयर, दो या तीन प्लेयर आपको जीएल के लिए ट्राई करने होंगे, तभी आप जीएल और मिनी जीएल में विन करोगे, ठीक है। हर बार यहाँ से प्लेयर आएंगे, ये मेरी गारंटी। यहाँ देखो आप, अब टीमों में उनको अप्लाई किस प्रकार करना है वो तो बता दिया भाई, कम परसेंट प्लेयर लेना है, किसको लेना है ये भी पता पड़ गया, लेकिन जब तक यही नहीं पता पड़ेगा टीम में अप्लाई किस प्रकार करना है, कहाँ से काम चलेगा। शेहोप नूरुल हसन, शेहोप नूरुल हसन, भाई दोनों को सेम रखा है, आप चाहो तो नूरुल हसन पे रिस्क ले लेना। Babar Azam, Brandon King, Evin Lewis, ठीक है, बाबर आजम, आरिफुल हक, इवन लुइस।
इवन लुइस पे भी रिस्क ट्राई किया जा सकता है, थोड़ा सा कई बार इनकंसिस्टेंट खेलता है, रेगुलर परफॉर्मेंस नहीं रहती है। नबी, मेहंदी हसन, ओमर जाई, फहीम अशरफ, अफीफ हुसैन। नबी, मेहंदी हसन, ओमर जाई और अफीफ हुसैन को रखा है। यहाँ मैंने रखा है हसन मुराद को, यहाँ मैंने रखा है हुसन थॉमस को, हसन मुराद को। देखो अब इनमें चेंज कब हो सकता है, देखो चेंज जब प्लेयर चेंज हो गया, जैसे मोहम्मद वसीम खेल गया तो भाई मोहम्मद वसीम को भी अपन को टीम में कॉम्बिनेशन में रखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा प्लेयर है पाकिस्तान का, शानदार बॉलर है, ठीक है। तो देखो चेंजेज होते हैं और होते हैं, इसलिए बोलता हूँ टेलीग्राम पे आप जरूर ज्वाइन करें, जिससे उस टाइम पे मैं उस टॉस के हिसाब से चेंजेस के हिसाब से आपके लिए कॉम्बिनेशन अच्छा आपको दे सकूँ, ठीक है, और बता सकूँ कि आप कौन से प्लेयर की जगह क्या चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ मैंने अब बता दिया, बाकी मोहम्मद वसीम को आपको ट्राई करना, आप इतना ही बता सकता हूँ, ठीक है। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ, देखो अगर रंगपुर राइडर्स पहले बैटिंग करे तो बाबर आजम आपके लिए बहुत ही शानदार पिक रहेगी कैप्टनसी की फिर से, ठीक है। ब्रैडन किंग पे आप चांस ले सकते हो, वीसी का उधर से शे होप, बैट फर्स्ट में शे होप को ट्राई कर सकते हो, सेकंड में भी कर सकते हो। बाकी अरिफुल हक, ये कुछ प्लेयर है बैटिंग से। बात करते हैं बॉलिंग से, शायद कम प्लेयर नजर आए। मोहम्मद वसीम खेलेगा तो वीसी का अच्छा पिक है। बाकी ऑलराउंडर से बात करें तो फिर ओमर जाई और मेहंदी हसन, ये अच्छे प्लेयर आपके लिए बन सकते हैं। नबी को भी आप इसी ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।